तो नमस्कार दर्शकों, Freedom News India देखना शुरू कर चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ rajrawat। और जिस तरह से बीते दिन एक खबर आती है कि राजकेसर नाम की लड़की को उसके प्रेमी ने मार करके उसका जान ले करके उसकी शव, उसके लाश को सेफ्टी टैंक में डाल देता है। और सोचिए, वो लड़का उसका, उस लड़की का प्रेमी रहता है, कोई और नहीं, प्रेमी। दर्शकों, वो लड़का कहीं ना कहीं राजकेसर से 10 साल से रिलेशनशिप में था और फिर उसके बाद जैसे ही उसको पता चला कि अब कहीं ना कहीं मैं बचूंगा नहीं, मुझे राजकेसर से शादी करना ही पड़ेगा, चाहे जो कर लूं, तो फिर उसके बाद उसके दिमाग में फालतू की चीज़ें चलने लगी। वो राजकेसर को अपने रास्ते से हटाने का पुरजोर प्रयास करने लगा। दर्शकों, ये एक बात जान लीजिए कि वो जितने साल से भी ऐश कर रहा था, 5-6 साल से ऐश जो कर रहा था वो Ashish Chaudhary, वो ऐश राजकेसर के पैसे से ही करता था। राजकेसर कहीं ना कहीं जो प्रेमिका थी आशीष की, वो सिलाई, कढ़ाई, बुनाई इत्यादि गुणों से वो सर्व, सर्वगुण संपन्न थी वो लड़की, और काफ़ी पैसे कमाया करती थी। और पैसे कमा कमा करके Ashish Chaudhary को, प्रेमी Ashish Chaudhary को दिया करती थी। और प्रेमी Ashish Chaudhary यही कहता था कि हम अभी बात कर रहे हैं, आने वाले कुछ साल बाद शादी कर लेंगे। और फिर उसके बाद
प्रेमी नहीं थे, उनके हस्बैंड समझ लीजिए, शादी की बात कर रहे थे।
शादी हुई है।
घर वालों का कहना यह है कि हस्बैंड ही समझ लीजिए, लेकिन जो है कहीं ना कहीं शादी अगर नहीं हुई रहेगी तो उसको प्रेमी ही कहा जाएगा। आइए घर वालों से बात करते हैं, आखिर कैसे, क्या घर वालों को ये सब चीज़ों को लेकर के खबर था या नहीं था। आइए, माता जी हैं उनकी, ये राजकेसर की माँ है। आइए एक माँ से पूछते हैं कि आखिर माँ क्या कहेंगी। क्या नाम है आपका?
गुलाब कली।
अच्छा, ये बताइए, इतने साल से कहीं ना कहीं राजकेसर का Ashish Chaudhary के साथ जो अफेयर चल रहा था, आप उस पर जो है मसरूफ थी, क्या आप लोगों को पता था इस, इस पे?
हाँ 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 पता से हाँ मत
तो इस पर जब पता था तो बेटी को क्या बोलती थी आप?
बोला यही करा गवा कि इनके संगे शादी होए।
अच्छा, तो आप लोग बोले कि शादी कर लो, क्योंकि समझाती ही था ना, सजाती आपके ही जाति का था ना लड़का।
हाँ। हाँ शादी कर लो। हाँ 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 तो मारा सोचन शादी कर लेबै ते अपन बियाह कैलेन ते कहिया से लियाइ गए तो हत्या कई देहन हदे मार के गड़वाई देहन हदे।
हम्म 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 हाँ, हाँ।
हाँ जैसे करे न ऐसे हम चाहे तो कैसे होए चाही जाने जैसे ओका गाड़े हन खन के वैसे न गड़वाए चाही इनके कुल परिवार भरे के केहू ज़िंदा रहे ना।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। आइए आइए, एक बहन भी हैं। आइए, आपको ये भी बता दें दर्शकों कि छोटी बहनों का शादी हो गया, उन्होंने अभी तक शादी नहीं किया था, बस वेट कर रही थी कि कब ये शादी करेगा लड़का, कब ये शादी करेगा, लेकिन वो ऐसे ही बोलता रहा कि अगले साल करेंगे, अगले साल करेंगे, ऐसे ही कर करके ऐसे ही करता था वो लड़का।
हाँ ऐसे करता रहा हाँ।
क्या बोलता था कि अगले साल करेंगे, अगले साल करेंगे, फिर ऐसे समय बिता दे रहा था।
हाँ समय बिताए गवा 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 ना करन शादी अंत में हदे मार लेहेस और का कई देहेस कह के मार के खा ले दूसरे संग शादी कई लेहेस आपन राज करे हमार बिटिया लेके मरवाए मार देस।
हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा, आप आ, आप लोगों को क्या पता नहीं था कि कहीं ना कहीं Ashish Chaudhary इस टाइप का था?
जाने।
शांत रहिए, अभी शांत रहिए। Ashish Chaudhary इस टाइप का था, ऐसा सोचता था?
नहीं नहीं हमें पची पता ही नहीं रहा।
हम्म कभी नहीं जानते थे कि ऐसा करेगा वो।
नहीं नहीं पता ही नहीं।
तो चेहरा देख लो तो नहीं हो सकता था कि ऐसा है।
अच्छा, आप छोटी बहन हैं राजकेसर की।
हाँ हम उनकी छोटी बहन हाँ राज से छोटी बहन है।
अच्छा, जब कहीं ना कहीं जब आपकी शादी लग रही थी तो क्या आप दीदी से नहीं बोलती थी कि दीदी आप शादी पहले कर लीजिए फिर मैं करूँगी?
तो दीदी यही बोली ना कि चलो हम पहले अपनी शादी कर लो फिर हम अपनी शादी करेंगे।
हम्म। अच्छा, ये बोलती थी कि आप कर लो फिर उसके बाद मैं करूँ।
हाँ हाँ पिताजी नहीं रहन हमरे तो कहें कि तू शादी तहा अपनी शादी कर ले तो हम अपन शादी करब।
हाँ।
छोटे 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 भाई हैं कैसे हम भाई लोग कैसे संभालेंगे घर।
कितना कितने भाई कितने बहन हैं?
चार भाई हैं दो बहनें चार भाइयों से चारों बहनों से छोटी छोटा भाई है दोनों।
अच्छा अच्छा, कि, कितनी बहन है?
चार बहनें हैं।
चार बहनें दो भाई है ना?
हाँ।
अच्छा अच्छा, और सबसे बड़ी थी घर पे वो।
हाँ वो सबसे बड़ी थी वही घर।
ये सोचिए, सबसे बड़ी बहन आज इन लोगों के बीच में, इन बहनों के बीच में नहीं है। और सोचिए कि उस जो है हैवान ने उस बहन को खा लिया इनके। और जिस तरह से बताता था कि मैं कहीं ना कहीं आपको इस तरह से खुश रखूँगा, आने वाले टाइम में शादी कर लूँगा, जैसे हर प्रेमी करता है ना, बहलाता है फुसलाता है, ठीक उसी तरह से वो भी किया करता था। और कितने साल से इन दोनों का अफेयर चल रहा था?
फिर अच्छा दस साल से।
दस साल से अफेयर किस सन से चलने लगा था?
दस साल से बता तो रहे हैं।
हम्म 2016 वगैरह से चलने लगा था।
हाँ।
तो उसके बाद अभी तक उन लोगों का रिलेशन चल रहा था।
हाँ रिलेशन चला था नवंबर में शादी करने के लिए तैयार था कि हम शादी करेंगे।
हम्म, अच्छा, इसी नवंबर में।
इसी नवंबर में। तभी तो ये सब सामान खरीदे हैं।
फिर उस हम्म
करे धरत है सामान।
सब सामान ले लेकर खरीदे हैं।
अब सोचिए, शादी का सामान भी खरीद कर रख लिया गया था और राजकेसर की शादी नवंबर में ही होने वाली थी Ashish Chaudhary के साथ।
जिस Ashish Chaudhary के साथ शादी होने वाली थी उनके ही प्रेमी के साथ, उसी प्रेमी ने उनको मौत के घाट उतारा तो उतारा, साथ ही साथ उनकी लाश के साथ दुर्गति करते हुए सेफ्टी टैंक में उस लाश को उठा करके डाल दिया। और सोचने वाली बात है कि उस इंसान को थोड़ा भी थोड़ा भी उसके अंदर रहम नहीं आया कि आपने उसको मारा तो मारा, सा उसके बाद उस लड़की के लाश को जो है गंदगी में आपने डाल दिया। और सोचने वाली बात है, इस खबर को जो और भी बहनें देख रही हैं, देखिए प्यार करने का ऐसा भी कभी-कभी अंजाम भुगतना पड़ जाता है। और फिलहाल जेल की सलाखों में है वो, गिरफ्तार हो चुका है, प्रेमी गिरफ्तार कर लिया गया है। देखिए गहने खरीदा गया था। अच्छा, गहने किसने खरीद कर?
वही खरीदे बहन मेरी खरीदी थी।
अच्छा, उन अप, अपने पैसे से ही।
बनवा का अपने पैसे बनवाई और बयाना भी दी हैं।
अच्छा अच्छा,
हर का हो का हाँ हाथे हाथ मेहंदी का पेटी का सबका दिए पायल को दी है वह।
सोचिए उस उस बहन ने अपनी शादी के लिए खुद से ही व्यवस्था किया। अपनी शादी के लिए उस बहन ने अपने से ही, अपने मेहनत के ही पैसों से ये गहने खरीदे, जोड़े खरीदे उस बहन ने। लेकिन देखिए उस बहन का साथ कहीं ना कहीं उसके जो, उसका जो हैवान प्रेमी था वो साथ नहीं निभाया। जो पति बनने वाला था, पति बनने से पहले ही उसके लिए काल बन गया और उसके, उसको मौत के घाट उतार दिया। आखिर अच्छा ये बताइए, क्या इस, इसके पहले उन दोनों का झगड़ा भी हुआ था क्या?
कोई नहीं कुछ नहीं झगड़ा हुआ था।
कुछ नहीं हुआ।
हमेशा बातचीत होती थी हँसी खुशी बात होती थी।
हाँ, झगड़ा वगड़ा नहीं हुआ।
कुछ नहीं।
अच्छा, आइए और बहनों से पूछे, हो सकता है इनको ना पता हो। और बहनों से पूछे, ये बहन ये भी हैं, आ जाइए, ये भी बहन है। अच्छा ये क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पान केसर है।
पान केसर है वो, उनका क्या नाम था बड़ी बहन?
बड़ी मेरी बड़ी दी थी उनका राजकेसर नाम है।
राज केसर। पान केसर आप और राज केसर वो बड़ी बहन थी।
जी।
तो आपकी भी शादी हो गई है?
जी।
सोचिए, छोटी छोटी बहनों का शादी हो गया और वेट इंतज़ार सिर्फ यही था कि हमारा कहीं ना कहीं अगर प्रेमी बोल रहा था तो शादी होगा ही, आज नहीं तो कल करेगा ही। इसी तरह से वो, वो बहलाता रहा, फुसलाता रहा, गुमराह करता रहा। अंततः खुद ही उस, उसने मौत के घाट उतार दिया उस बहन को। अच्छा ये बताइए, उन दोनों के बीच में सब कुछ अच्छा चल रहा था कि नहीं?
सब कुछ अच्छा चल रहा था फ़िलहाल उनको बहनें लोग को नहीं पसंद था। जो मेरी चाची लगते हैं गाँव की उनको ये सब नहीं पसंद था।
हम्म।
वो नहीं चाहती थी कि कि मेरी बहन की शादी उनसे हो। वो हमेशा से खिलाफ थी।
अच्छा, उसके घर वाले, लड़की के घर, लड़के के घर वालों को नहीं पसंद थे?
घर वाले सब जानते थे सबको मन पता था कि सबको राज़ी भी थे, उनकी भाभी मेरे घर पे भी आई हैं, सबको राज़ी था, बशर्ते उनके जो मेरे गाँव की एक चाची लगते उनको नहीं पसंद था।
हम्म। हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ। अच्छा उसी की नापसंद के कारण ऐसा हुआ है क्या?
हाँ, उन्हीं के पसंद की वजह से। हाँ,
अच्छा क्यों नहीं पसंद करती थी वो?
क्योंकि वो मेरे यहाँ ज़मीन इतनी थी कि उनके ज़मीन की वजह से मेरे यहाँ वाद विवाद चलता था। हम लोग छोटे छोटे थे तभी से वाद विवाद चलता था, वो भी ज़मीन के लफड़े को लेके।
अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा। तो इसका मतलब हो सकता है कि आशीष कहीं ना कहीं राजकेसर से झगड़े भी किया हो हत्या के पहले।
हम्म। हाँ। नहीं, झगड़े उगड़े नहीं किए। मेरे पापा जी एक्सपायर हुए थे तब मेरे पापा का एक्सीडेंट हुआ था।
हम्म। हम्म।
एक्सीडेंट नहीं, उनको मरवाया ही गया था, दिखाया गया था एक्सीडेंट, क्योंकि आशीष ही उस बीच आ गए थे।
हम्म।
उन्होंने ही केस का वो केस को एक्सीडेंट नाम दे दिया था।
हम्म। अच्छा अच्छा।
उनके यहाँ मेरे यहाँ वाले ना सब उन्हीं लोग थे, उन्हीं लोग की मिली भगत थी, क्योंकि मेरे पापा माने जाने आदमी थे यहाँ के।
हाँ।
हाँ, बहुत माने जाने आदमी थे। उनको एक एक नाम जानते थे, उनको दादा के नाम से भी पुकारते मेरे पापा को। वैसे नाम था सालिक राम, उनको सब जानते थे।
हम्म। हम्म।
तो इसी की वजह से उनको भी मरवाएँ। फिर वो आके यहाँ पे मेरे बहन के साथ इतना दुर्व्यवहार किए, हमेशा से एकदम पति जैसा व्यवहार करते थे।
अच्छा मतलब यहाँ भी आता था वो?
बता तो रहे यहाँ भी आते थे, बता तो रहे व्यवहार था बस।
मतलब पति जैसा ही व्यवहार पूरा था उसका।
गाड़ी दे दिए हैं उनके गाड़ी खरीद लिए मोबाइल खरीदे।
आप क्या आपका क्या नाम है?
हमारा मान के नाम है।
अच्छा मतलब आप कितने किस नंबर पे हैं?
आगे वो बड़ी है तब वो दूसरा है तो हम तीसरा है ए, चौथी है।
हाँ। अच्छा तीसरे नंबर चौथे नंबर पे हैं। तो मतलब वो आता था भी घर पर भी?
तो घर पे आया था तब साथ में बैठ के खाना भी खाता था।
आप लोग मना नहीं करते थे कि शादी से पहले घर पे ना आओ जब शादी हो जाएगी तो आइए।
नहीं मना कर रहे थे पर वो दीदी कह रहे हैं।
हम आपसे बता रहे हैं, इधर आइए।
हाँ हाँ हाँ
बात ये ऐसी थी कि वो मेरे पापा का जो केस था यही कर रहे थे, वो एक्सीडेंटर था तो एक्सीडेंटर का पास पैसा रहा आ रहा आने वाला था ना, आता है ना एक्सीडेंटर का, तो वो आने वाला था, तो इस वही दौड़ धूप यही करते थे।
हाँ। अच्छा यही यही सब कुछ करा रहा था। हम्म हम्म हम्म
मेरी बड़ी दी को ले जाते थे, ले आते थे, सब करते थे यही।
हम्म
फिर पैसा भी उन्होंने मारा, पाँच लाख की बात हुई थी, दिए हम लोग को दो लाख, तीन लाख दबा लिए, तीन लाख दबा लिए।
हम्म। मतलब तीन लाख रुपए दबा लिया था। अच्छा अच्छा।
ये भी केस हुआ है हमारे लोग के साथ।
हम्म
फिर भी हम लोग कुछ नहीं बोले, हम कहें बड़े दी हैं अपना जो की हैं सब ये कहें भी, कहें कि नोटबंदी थी उसमें भी घाला मेला किए, कहें कि कुछ इसमें लग गया कुछ उसमें लग गया, ऐसे करते करते कोई कहें कि इतना दौड़ भाग हुआ है, सब सरकार ले लिए और सरकार को झूठा बना दिए और सिर्फ दो लाख हम लोग को दिए हैं, बस हो गया।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। बाकी तीन लाख रुपए वो मार दिया।
हाँ, मार दिए।
सोचिए वो लड़का कहीं ना कहीं इनके पैसों से इनकी बहन के पैसों से इनके परिवार के पैसों से ऐश करता था और सोचने वाली बात है फिर भी वो लड़का वफादार नहीं था। अंत तक अंत तक वो पैसा खाया।
अंत तक खाया। हमारी बड़ी दी सारा पैसा उनको देती थी।
अच्छा ज़मीन वमीन भी खरीदा था क्या पैसे से?
ज़मीन खरीदे वहाँ पे, प्लांटिंग का ज़मीन खरीदे, वहाँ पे मकान बनवाए हैं, गाड़ी लिए थे, बड़ी दी मेरी पूरी किस्त भरी हैं।
हाँ। अच्छा उसके उस वो गाड़ी भी लिया था?
हाँ, गाड़ी भी लिए हैं।
कौन सी गाड़ी थी? कौन सी गाड़ी सोचिए, वो दो पहिया वाहन भी लिया था, दो पहिया भी, दो पहिया वाहन भी इनकी दीदी ने ही, राजकेसर ने ही खरीदवाया था उसको, और उसका कहीं ना कहीं जो ईएमआई भरा जा रहा था, बहन ही आपकी भर रही थी।
हीरो होंडा है। हाँ भरा जा रहा था, मेरी किस्त बड़ी दी भर रही थी।
सोचने वाली बात है, फिर भी वो लड़का वफादार नहीं हुआ। और जिस तरह से आप इधर दिखा दीजिए सिलाई मशीन वगैरह, ये सिलाई मशीन है, राजकेसर ही सारा सिलाई मशीन का काम काज देखती थी। ये देख सकते हैं आप, घर में सिलाई पूरा कपड़े ही फैले हैं, मतलब वो लड़की खुद के ही दम पर, अपने अपने खुद के दम पर जो पैसे की कमाई होती थी उसको देती थी, देख सकते हैं देती थी, और उसके बावजूद भी वो लड़का वफादार नहीं था। और क्योंकि उस लड़के का, उस लड़के को उनसे प्यार नहीं था, उनके पैसे से प्यार था। क्या ऐसे ही मान लिया जाए?
हाँ ऐसे ही मान लिया जाए। उनके पैसे उनके पैसे से दौलत से प्यार करता था वो लड़का।
उसको प्यार पैसे से था, उनसे प्यार नहीं करता ना।
उनसे प्यार नहीं करता था वो। अब आज यही नौबत आ गई है ना। अगर आज प्यार कर उससे करता था तो ऐसे नौबत आती ही नहीं।
हम्म। फिलहाल तो पुलिस के गिरफ्त में है कहीं ना कहीं। तो अब लोग, अब आप लोग क्या कहेंगे, क्या कहेंगे इस पर?
अब आप लोग क्या कहेंगे, फांसी होनी चाहिए और क्या उनको।
फांसी होनी चाहिए।
फांसी हो जाए, उनका पूरा परिवार पूरा सलाखों के पीछे हो जाए।
सोचिए, बहन कह रही है फांसी होनी चाहिए, क्या कहें, कहेंगी आप?
हम भी सीधा कह रहे हैं दौड़ा दौड़ा कर इंकाउंटर कर दिया जाए उनका।
इनकाउंटर होना चाहिए ना ऐसे लोगों का,
हाँ इंकाउंटर होना चाहिए और क्या। सीधा फांसी दे देंगे वो तड़प के थोड़ा सा बुलडोजर से गिरवाना चाहिए।
और उसके घर को भी बुलडोजर से गिरवाना चाहिए ना, ये जान लीजिए।
हाँ ये बात सही है।
और माता जी क्या कहेंगी, आइए सुन लेते हैं, क्योंकि इस माँ की बेटी को उसने बेरहमी से मारा भी, उसके बाद सेफ्टी टैंक में उसने, उस दरिंदे ने, उस हैवान ने डाल दिया। तो माता जी क्या कहेंगी, किस तरह का सजा इस दरिंदे को मिलनी चाहिए?
मिलनी चाही दौड़ा दौड़ा मारे के जैसे हमारी बिटिया के दफनाए ऐसे ही दफनावा ओह दरे हाँ।
हम्म।
हमारी बिटिया का आधार कार्ड पासबुक सारा लई लेहे बा। हाँ एक घर नहीं बा सब उठाई ले गए।
अच्छा, सब कुछ रखा है।
एक फ़ोटो वोटो उहो सब ले गए। गए न तो इतना बड़ पन्नी में लेके गए नहीं है हम पर जे देख नहीं पावा। वो बुलाए हो फ़ोन करे सी ते लेके अंदर से गए है।
अच्छा, लास्ट बार वो घर से जब निकली थी आ, तो क्या बोल करके निकली थी?
कुछ नहीं बोले उन्हें संग से संग जाते हम रामपुरा।
हाँ? अच्छा, रामपुर आशीष के सामने साथ जा रही हैं, और फिर उसके बाद जब नहीं आई तो आप लोग थाने पर रिपोर्ट वगैरह लिखाने गई थी?
हाँ हाँ। हाँ कर ध्यान से गए हाँ।
हाँ, पच्चीस तारीख को।
हाँ वह हाँ हाँ वह लिया गवा साथ में के।
अच्छा अच्छा, मई, पच्चीस मई को लेकर गया था।
हाँ लिया गया न कह के।
अभी तक मतलब अभी तक कहीं ना कहीं जो है, जो जब वो गायब थी तो जब ये लोग रिपोर्ट लिखाने गई थी, माता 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 जी, बहन जी और घर के जो सदस्य हैं, तो उनके साथ वो भी गया था।
हाँ तब। हाँ अपनो संग जौने पर शक न करें और।
अच्छा अच्छा शक ना करे ताकि ना।
और काहे खातिर हाँ शक न करें हाँ।
सोचिए, वो कहीं ना कहीं पुलिस को भी गुमराह करने के लिए साथ में इनके जाया करता था ताकि घर वाले ना तो शक कर पाए, घर वाले शक कर भी नहीं पा रहे थे क्योंकि घर वालों के लिए भी काफ़ी वो भरोसेमंद था। घर वाले भी भरोसा करते थे और पुलिस को गुमराह करने के लिए वो लड़का इनके साथ जाया करता था ताकि पुलिस आ, किसी भी तरह से इनके ऊपर शक ना करे, मतलब उसके ऊपर शक ना करे, Ashish Chaudhary के ऊपर। तो लड़की को आ, किस तरह से मारा था, क्या आप लोगों को पता है?
हाँ तनी बड़ी लस्सी रही गला दबाए हैं दबा गला दबाए के ऐसे बड़ा भारी के खोद के ऐसे ही डाल दिए हैं।
हाँ अच्छा, सेफ्टी टैंक में।
हाँ मूड़ मूड़ जौन बाटे नीचे बाटे ऊपर से गोड़ बाटे।
अच्छा अच्छा, मतलब ऐसे ही खड़े पर सोचिए कितना बेरहमी से उसने सेफ्टी टैंक में मारा और फिर उसके बाद सेफ्टी टैंक में डाला, गला दबा करके एक तरह से रस्सी से उस दरिंदे ने मारा था उस बेटी को।
हाँ।
और दस दिन तक, लगभग एक हफ्ते ज़्यादा तक लाश कहीं ना कहीं उस सेफ्टी टैंक में ही रही।
हाँ सत्रह दिन सत्रह दिन हाँ।
सत्रह सत्रह दिन तक
बार और में नहीं रही है ना मूड़े में से।
बाहर बाहर नहीं थे,
नहीं एको बार नहीं रहे अब जलाए देस काट देस का करस का नहीं बार और नहीं रहन अंदर देखत गए
जला दिया था क्या ऐसा? अच्छा अच्छा, देखी थी आप लास्ट बार गई थी?
जाना। हाँ हाँ देखा निकाल नहीं सर जी हरे तो कहाँ से चना माता जी चने बहनों चने उनका दो ठे भाई हो चने लहा दिखा देंगे और जितना जनता वो जनता क्यों न जाए तो क्यों ना ना हाँ घर हाँ घर लोग गनो क्यों नहीं गए।
हाँ हम्म, हम्म। जनता आम लोगों को, सिर्फ घर के लोगों को जाने दिया जाए ना।
हज़ारों पाँच सौ पब्लिक इकट्ठा हो
या, या, ये ये कित, पब्लिक कितना इकट्ठा हो गई थी उस वक्त?
अरे पाँच सौ से तक पब्लिक इकट्ठा हुई थी। अगर आशीष दिखे होते तो पब्लिक ही ख़त्म कर देती, हमारे लोग की ज़रूरत ही ना पड़ती।
अच्छा अच्छा
इसीलिए पब्लिक को मतलब उनको चोरी से उनको हटाया गया है। फिर हम लोग को लाश दिखाई गई थी, फिर हम लोग को भेजा गया था, हम लोग साढ़े नौ बजे घर आए थे।
अच्छा, लाश अभी पोस्टमार्टम से होकर नहीं आई है?
पोस्टमार्टम से होके नहीं आई, भाई गया है लेने।
अच्छा, कब तक में, शाम तक में लाश आ जाएगी?
अब ज़ाहिर सी बात है शाम तक ही देंगे।
हम्म।
भाई लोग गए हैं, देखिए तीन चार बजे तक आ जाएगी।
अच्छा अच्छा, जिस समय लाश कहीं ना कहीं निकली है तब वो कहाँ था लड़का?
वो वही था, उसको अंदर बैग करके चार पुलिस लगे थे।
अच्छा, वही निकाला था अपने हाथ से? हाँ हाँ।
नहीं, उसको कमरे में चार पुलिस वाले बैठाए थे।
अच्छा, तो उससे पूछ रहे थे कहाँ रखे हो, कहाँ है ना, तब वो ये जान लीजिए दर्शकों, कहीं ना कहीं जो है कॉल डिटेल के माध्यम से और सीडीआर के माध्यम से उसका पता किया गया कि कौन बात किया कौन नहीं बात किया, और लास्ट कॉल उसी का था ना, लास्ट कॉल उसी का था।
कहाँ हाँ बस हाँ बस। लास्ट कॉल उन्हीं का आया था।
और इस वजह से पुलिस को कहीं ना कहीं शक हुआ और जब पुलिस उसको हिरासत में ले करके पूछताछ की तो वो सब कुछ बकड़ दिया ना।
बकर दिया। हाँ बकर दिए, साथ में वो मट्टी भी बताएँ, कहाँ लहास को छिपाए हैं, फिर पाँच लोगों का नाम भी बताए हैं।
हम्म। करछना में उसका खुद का ही घर था जहाँ पर वो किया था ऐसा?
नहीं, मेरी बहन ली थी ना, घर ली है वहीं।
अच्छा बाकी नाम उसी के था।
हाँ, नाम उन्हीं का है।
अच्छा अच्छा। ये सोचिए बहन ने इनके पैसा लगाया था लेकिन नाम उसने ही करवा लिया था। मतलब आप
करवाए इसीलिए थे क्योंकि उन पति बनने वाले थे ना उनके, ऐसी तो करवा नहीं दिए थे।
हम्म हम्म
अब सोचिए वो हस्बैंड बन ही जाएँगे।
हम्म
बात हुई थी जनवरी में तेईस तारीख को ही, फिर वो बात कहने लगी कि मेरी बहन की शादी जब फिर हम करते हैं।
हम्म हम्म
तो बहन की टालते टालते अपनी कहे थे नवंबर में करने के लिए, नवंबर भी नहीं किए, नवंबर के बाद अपनी शादी कर लिए और मेरी बहन के साथ ऐसा हादसा कर दिए।
अच्छा अच्छा हम्म। सोचिए नवंबर में शादी करने के लिए बोल रहा था लेकिन बीच में ही उसका मूड बदल गया और मौत के घाट उतार दिया जिसको बोलता था कि तुम्हारा साथ निभाएँगे सातों जन्म तुम्हारे साथ रहेंगे तमाम तरह जो प्रेमी वादे करते हैं वो भी करता था और इन्हीं वादों की बदौलत इन्हीं वादों के दम पर ही उस लड़की से उसका सारा कमाई का पैसा ऐंठता रहा और उस पैसे से ज़मीन जायदाद गाड़ी तमाम तरह का जो ऐश करने का साधन था वो खरीद लिया और अंततः जब बारी आई और डेट भी पड़ गया था। डेट पड़ गया था कि नवंबर में बोल रहा था करने के लिए।
शादी का डेट नवंबर में बोल रहे थे करने के लिए शादी, वो किसी और कर लिए, वहाँ पर भी काफ़ी दहेज वहेज मिला है इनको।
हम्म। अच्छा पहले भी
हाँ, बाराबंकी कर लिए शादी वो, वहाँ पर भी दहेज वहेज उनको काफ़ी मिला है।
अच्छा लड़के ने शादी पहले कर लिया किसी को पता भी नहीं चला।
पता नहीं चला हमारे घर, तभी तो हम लोग एकदम कंफर्म हो गए कि ये झूठ बोल रहा है। दूसरी लड़की शादी की, हमारे बहन से नहीं किए हैं।
अच्छा हाँ
वो दूसरे ठो लड़की है बाराबंकी से, वहाँ से शादी किया है।
अच्छा हाँ।
हाँ।
सोचिए दर्शकों उस लड़के ने इनको बोलता रहा वो लड़का बोलता रहा कि तुमसे नवंबर में शादी करेंगे लेकिन इसी दरमियान वो खुद दूसरी जगह बाराबंकी में उसने शादी कर लिया और वहाँ काफ़ी ज़्यादा दहेज पाया। लेकिन उसको एक बात ये खल रही थी कि जहाँ पर हम शादी किए हैं कल को ये राज केसर नाम की लड़की को अगर पता चलेगा तो हमारा पोल खुल जाएगा।
पता चलेगा। हाँ।
इसी वजह से वो लड़का राज केसर लड़की को जो प्रेमिका थी जिससे इतने दिन से वो अफेयर में था दसों साल से अफेयर चल रहा था उसको उसने ठिकाने लगाने के लिए मौत के घाट उतार दिया। और जब उसको लगा कि लाश अगर ले जाएँगे तो लोग जान जाएँगे तो लाश को भी ठिकाने लगाने के लिए वो सेफ्टी टैंक में डाल दिया। और उसी घर के सेफ्टी टैंक में डाला जिस घर को उसने राज केसर के पैसों से खरीदा था, राज केसर के पैसों से बनवाया था ना।
हाँ।
ये जान लीजिए, हम योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी से यही गुहार लगाएँगे कि ऐसे अपराधियों का जो है कहीं ना कहीं ऐसी ऐसी इनको सज़ा दिया जाए ऐसे, ऐसे अपराधियों को जिससे ऐसा अपराधी दोबारा पैदा ना हो। हम और भी मीडिया कर्मियों से ये कहना चाहते हैं कि इस मामले को भी उठाओ, सिर्फ और सिर्फ हमारे देश में साक्षी मुद्दा ही एक मुद्दा नहीं है, हमारे देश में और भी साक्षी जैसे मुद्दे बहुत आ रहे हैं, उनको हम आप इग्नोर नहीं कर सकते। हम आप इन बहनों को, इन बहनों को इग्नोर नहीं कर सकते जो खुद हिंदू होकर ही के ही हिंदू से ही परेशान है, हिंदू लड़के ही धोखा दे रहे हैं। अगर अभी कोई मुस्लिम लड़का होता है तो उसमें कहीं ना कहीं डिबेट होती है, लेकिन हिंदू लड़का है तो उस पर भी डिबेट हो, उस पर भी कहीं ना कहीं न्याय दिलाना है इन बहन बेटियों को, क्योंकि बहन बेटी, हमारी बहन बेटी, हमारे देश की जो बहन बेटियां हैं, उनके साथ हम ऐसा बर्ताव नहीं कर सकते, उनको हम दो नज़रिए से कभी नहीं देख सकते। हमारे देश की बहन बेटियां, सारी बहन बेटियां एक समान हैं। तो माता जी क्या कहेंगी योगी आदित्यनाथ से, क्या गुहार है लास्ट बार आपका?
का कहेंगे जैसे गवा सजा दें फांसी दें हमारी बिटिया के जैसे मारे हैं।
न्याय मिलना चाहिए।
हाँ न्याय मिलना चाहिए।
और कहीं ना कहीं जिस तरह से उसने आपकी बेटी के ही पैसे से जो ज़मीन जायदाद बना रखा है उसको वापस करे वो।
हाँ सब हमें मिले चाही। हाँ वापस करें हाँ।
ये जान लीजिए माता जी का कहना ये है, राजकेसर के माता जी का यही कहना है कि वो जो ज़मीन जायदाद हमारी बेटी के पैसे से बनाया है उसको भी हमको वापस दिया जाए। सरकार कहीं ना कहीं इसमें इनकी मदद करे और इनको न्याय दिया जाना चाहिए। और बेटियों को दो नज़रिए से, दो चश्मों से हम कभी नहीं देख सकते। बहुत बहुत धन्यवाद। और इस खबर पर हमारी पैनी नज़र बनी रहेगी और आपको जहां पर उस दरिंदे ने उस बेटी को मारा है वो ग्राउंड भी दिखाएंगे चल करके, जित कोशिश हम पूरी करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।